ये जो अब जो हम सेक्शन शुरू करने वाले हैं इसके अंदर हम बताएंगे Fossil Fuels के बारे में सबसे पहले, उसके बाद जितने भी दूसरी चीज़ें हैं नॉन रिन्यूएबल, रिन्यूएबल, सब चीज़ें न्यूक्लियर वगैरह सब एक एक करके डिस्कस करेंगे। लेकिन इस सेक्शन में सिर्फ फॉसल फ्यूल से स्टार्ट करेंगे। अब फॉसल फ्यूल की बहुत सारी चीज़ें हैं, वो सारी मुख्तलिफ़ किस्म के फॉसल फ्यूल के बारे में भी बताएंगे कि उनका ओरिजिन क्या है, उनके इस्तेमाल से क्या फ़ायदा है, उनके इस्तेमाल से क्या नुकसान है, वो सारी चीज़ें डिटेल से इस फॉसल फ्यूल सेक्शन के अंदर समझाएंगे। ये पूरी लिस्ट कंप्लीट नहीं है, ये जो आप देख रहे हैं ऑयल, गैस, कोल, इसके बाद शेल ऑयल, टार सैंड वगैरह, ये सारी चीज़ें जो उमूमन लोग इस्तेमाल नहीं करते या बताते भी नहीं इसके बारे में, लेकिन ये आपको पता है कि नहीं, लेकिन पाकिस्तान में टार सैंड बहुत सारी है, उसका उसका इस्तेमाल करना बड़ा मुश्किल है। वो मैं जब टार सैंड के बारे में आपको बताऊंगा तब देखेंगे कि इसका उसको एक्सट्रैक्ट करना वहाँ से ऑयल कितना मुश्किल है। इस वजह से हम उसको बिल्कुल हमने छोड़ दिया है उसको। शेल ऑयल है, शेल गैस है, पाकिस्तान में बहुत सारी है। जितनी आ, सुई गैस है आ, उससे कंपैरेटिव नंबर है शेल गैस का। लेकिन अभी कुछ दिनों पहले ओ जी डी सी ने अनाउंस किया कि जी हम शेल गैस और शेल ऑयल को हम उसको बिल्कुल एक्सप्लोर नहीं करेंगे अभी। उसकी वजह है कि कॉस्ट है, तेल आसानी से मिल जाता है, तो अभी क्यों उनको इस्तेमाल किया जाए, जहाँ जब तक कि नहीं किया जाए मेरे हिसाब से तो वो तो अच्छी बात है, लेकिन ये है पाकिस्तान में अभी भी काफ़ी सारा। तो खैर उसके बारे में भी हम तफसील से बताएंगे। लेकिन ये जो पेट्रोलियम है ना, काफ़ी बड़ी सी ब्रॉड सी टर्म है, काफ़ी सारी सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। ये क्रूड ऑयल, नेचुरल गैस वगैरह सब चीज़ें जो है ना इसके अंदर आ जाती हैं। जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो ऑयल है और गैस है उनका ओरिजिन एक है, और जो कोल है उसका ओरिजिन बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो वह जो अब हम बात करेंगे, और इसमें ये भी आ जाता है ये shale oil, tar sand, shale और टार सैंड ये रिलेटेड है ऑयल से, इसका मतलब इनका भी ओरिजिन जो है वो गैस से है, और जो शेल गैस है वो भी गैस की है तो उसका ओरिजिन भी ऑयल से कनेक्टेड है। तो ये कनेक्शन ज़रा सा समझने की ज़रूरत है। तो ये पहले हम ऑयल गैस को देखेंगे, उसके बाद कोल का ओरिजिन देखेंगे क्या उसके अंदर आता है। तो आप जैसे देख रहे हैं कि ये ये मैंने हमने अभी दो तीन मरतबा ये कर्व इस तरह का देखा है कि ये ग्लोबल एनर्जी यूसेज की कहाँ कौन कौन सी चीज़ें हैं जिसमें इस्तेमाल की जाती हैं। अब ये आप देखें ये सारी चीज़ें ऑयल, गैस और कोल जो है, ये नीला वाला, ऑरेंज वाला और ये पीला वाला, ये तुम अगर इसको मिला लेना तो क्या पचास साठ सत्तर अस्सी फ़ीसद तो ये हो गया, बल्कि अस्सी से कुछ ज़्यादा हो गया।
बाकी जो बचा थोड़ा सा न्यूक्लियर हो गया और बहुत ही थोड़ा सा रिन्यूएबल हो गया। रिन्यूएबल अब इतनी बड़ी बड़ी बातें होती हैं रिन्यूएबल की, जो कि अब आप देखेंगे कोर्स के इख्तिताम में हम इस पर डिस्कस करेंगे कि कैसे हो सकता है कि रिन्यूएबल को रिन्यूएबल जो पूरा वो रिप्लेस करे नॉन रिन्यूएबल से, तो वो उसके लिए कुछ मुख्तलिफ़ किस्म के अप्रोचेस की ज़रूरत है। लेकिन अभी अगर देखें तो क्या मुश्किल से मिला कि इसमें तो चार फ़ीसद है, शायद किसी मुल्क में दस फ़ीसद होगा, अमेरिका में दस बारह फ़ीसद तक के है, बस उससे ज़्यादा नहीं है। इसका मतलब है कि वो अस्सी नब्बे फ़ीसद तक के अभी भी उसी और कोयले से, तेल से या गैस से काम चल रहा है। तो ये काफ़ी बड़ी मिक़दार में इसकी ज़रूरत होती है। जैसे अभी हमने देखा ना, quadrillion B T U per day type जो उसका कंजम्पशन है, तो ये उसका डिस्पर्शन जो है उसकी वजह से अंदाज़ा होता है कि इन चीज़ों को समझने की कितनी ज़रूरत है कि कितनी बची है। ये एक बहुत बड़ी बात है, कितना बचा है गैस। सुई गैस के बारे में आपने देखा होगा कितनी बड़ी प्रिडिक्शंस थी, अब वो तकरीबन ख़त्म होने वाली है, पता नहीं ख़त्म होने वाली है कि नहीं, लेकिन उसको एक्सप्लोर करने की शायद और ज़रूरत है कि वहाँ आसपास में और गैस है कि नहीं। दुबई, कतर वगैरह में तेल ख़त्म हो गया, दुबई में तेल ही नहीं है, वो तो बाकी जो अरब ममालिक हैं उसमें तेल है, चल रहा है, इन लोगों का नहीं है, नहीं बचा। दोनों में इतनी अकल थी कि उन्होंने अपनी जो इकॉनमी थी उसको डाइवर्स कर दिया, तो अब वो तेल पे इतनी ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं है। आज़रबाईजान को देखें कि तेल जो है वो ख़त्म तकरीबन होने वाला है, लेकिन कोई ऑल्टरनेटिव इकॉनमी उनके पास अभी नहीं है। तो जब तेल बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा तो उनका क्या होगा। तो मैं अभी गया था वहाँ कुछ अर्से पहले आज़रबाईजान, तेल ही तेल। अब एकदम से कुछ ही सालों की बात है कि वो बिल्कुल, पहले ज़मीन में भी तेल था, समंदर में भी तेल था, कैस, कैस्पियन सी के अंदर। अब ज़मीन वाला जो तेल है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया, थोड़ा सा रह गया अब समंदर के अंदर, थोड़ा सा नहीं, अभी भी काफ़ी है, लेकिन जितना था उतना नहीं है। अब ये पाकिस्तान की एनर्जी मिक्स वही है सिचुएशन, कोई ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है बाहर वाला किसी और जगह से, बस थोड़ी आगे पीछे होती रहती है कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक थोड़ा सा ज़्यादा हो गया या तेल थोड़ा सा कम हो गया। अब वो थर कोल की वजह से कोल का इस्तेमाल काफ़ी बढ़ गया है, इसके बारे में भी मैं अभी बताऊंगा इसी सेक्शन में। तो वो थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन हर जगह किसी भी मुल्क को उठा लें, जो डिपेंडेंस Fossil Fuels के ऊपर है वो उसी तरीके से डोमिनेंट डिपेंडेंस अस्सी नब्बे फ़ीसद तक के Fossil Fuels है वो इस्तेमाल होता है। वो अमेरिका का देख लें, थोड़ा कलर में फ़र्क है, थोड़ा डिफरेंस में फ़र्क है, वरना बात वही है। चाइना का मैंने बताया आपको पिछले सेक्शन में बताया था, कोल का कंजम्पशन बहुत ज़्यादा हो गया है चाइना के अंदर। कुछ अरसे तक के एक थोड़ी सी अवेयरनेस थी जिसमें उसमें जो कम हो गया था, लेकिन अब एकदम से फिर वो दोबारा ज़्यादा हो गया है। तो वो अब वो ये देखें कितना बड़ा फैक्टर है ना, 66% जो है उनके जो कंजम्पशन है वो कोल के ऊपर डिपेंडेंट है। लोग कहते हैं कि हर हर महीने उनका एक नया कोल पावर प्लांट लगता है। पाकिस्तान में भी बहुत सारे कोल कोल पावर प्लांट हैं, यहाँ से करीब है मियाँ वाली, वहाँ पे भी एक कोल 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 पावर प्लांट है, और बहुत सारे हैं दूसरे वाले, नवाब शाह में भी है।
लेकिन वहाँ पे हर हर महीने एक नया पावर प्लांट लगता है कोल के कोल के लिए। तो कितनी डिपेंडेंस है आप देखें इस Fossil Fuels के ऊपर दुनिया की। अब ये चाइना की कंजम्पशन आप जैसे देख रहे हैं ना, ये मैं इस वजह से दिखा रहा हूँ कि ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि इतनी बड़ी economy, you know 1.1 billion people जो प्रीडोमिनेंटली डिपेंडेंट है कोल के ऊपर, कंजम्पशन के ऊपर, और उसका कितना बड़ा अफेक्ट पड़ेगा सारी दुनिया के ऊपर। Glo it's a global issue. Americans हैं वो कंज्यूम करते हैं कितना, मैंने एक सेक्शन में, पुराने सेक्शन में आपको बताया था कि पाँच फ़ीसद लोग पच्चीस फ़ीसद तेल इस्तेमाल करते हैं, तो वो कैसे उस तरह लॉप साइडेड है ना बहुत ही ज़्यादा, तो उसकी वजह से उस पर environmental problem, political problem, social problem सारे एक साथ जनरेट होते रहते हैं। तो ये कोल के देखें कितना डोमिनेंट है ये कोल कंजम्पशन, और ये बढ़ता चला जा रहा है, ये नहीं कि कम होता चला जा रहा है। अब उसका बढ़ता क्यों चला जा रहा है? दो चीज़ें, पॉपुलेशन बढ़ रही है एक तो, you know, कितनी बढ़ गई है कुछ अरसे में, और पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से ज़रूरतें, अब इक़्तिसादी हालात बेहतर होते जाएंगे तो इसका मतलब फैक्ट्रियाँ नहीं लग रही हैं, कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही है, तो कंजम्पशन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। अब बाकी चीज़ें तो है नहीं, तेल तो नहीं है चाइना के पास इतना ज़्यादा, कोल है बहुत सारा, वो वो कहते हैं हम हमारे पास है तो हम क्या करें, इसको बैठे रहें लेके। यही पाकिस्तान का भी यही है कि वो थर कोल है, थर का कोयला जो है आ, वो कहते हैं अब है हमारे पास तो क्या करेंगे, इसको छोड़ देंगे ऐसे ही। मेरे हिसाब से तो छोड़ देना चाहिए, या कम अज़ कम इस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए कि उसका अफेक्ट एनालाइज करें कि क्या हो रहा है अफेक्ट। अगर उसके अफेक्ट से लोगों की ज़िंदगी ख़राब हो रही है तो क्या ज़रूरी है कि आ, हर एक शख्स के पास गाड़ी हो? वो गाड़ी चलाने वाला ही मर जाए तो फिर गाड़ी की क्या ज़रूरत होगी। तो ये एक बड़ा मसला है। सारी देखें, सारी उसमें कोल, ऑयल, गैस कितना बड़ा डोमिनेंस देखें, ये ग्लोबल है। दो चीज़ें नोट करने की कि कहाँ से शुरू हुई, वही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वाली बात आ गई, वहाँ से जो चलना शुरू हुआ वो फिर वो पूरा ऊपर तक के गया, और आखिर में छोटा सा ऊपर जाके रिन्यूएबल एनर्जी आती है।